हेलो डियर स्टूडेंट्स, आज हम लेकर आए हैं क्लास नाइन्थ के लिए एक नया चैप्टर Geography से, और चैप्टर का नाम है Climate. बहुत सारे बच्चे हैं जिनको ये चैप्टर कहीं ना कहीं, अ, एक तरीके का चैलेंज लगता है। क्यों? क्योंकि इसमें बहुत सारे कंसेप्ट्स हैं और अगर उन कंसेप्ट्स को आपने समझा नहीं तो फॉर श्योर आपके जो आंसर्स होते हैं जो एग्जाम्स में पूछे जाते हैं वो गलत हो जाते हैं। इसीलिए हम कोशिश करेंगे कि जितने भी आने वाले आगे लेक्चर हैं इस चैप्टर से रिलेटेड, उनमें हम छोटी से छोटे कंसेप्ट को भी बहुत ही सिंपल मैनर में आप तक कन्वे कर सकें, जिससे कि आपके कंसेप्ट क्लियर हो जाएं और इन फ्यूचर अगर कोई भी एग्जाम में क्वेश्चन आता है या आगे भी कभी लाइफ में आपको इस तरह की चीज़ें कभी फेस करनी पड़े रिलेटेड Climate, तो आप आसानी से उनका जवाब दे सकें। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के चैप्टर की। और सबसे पहले इंट्रोडक्शन है। आज हम इस चैप्टर के अंदर क्या पढ़ेंगे, हम इस चैप्टर में इंट्रोडक्शन के अंदर देख लेते हैं कि कौन-कौन से मेजर टॉपिक्स होने वाले हैं आगे। तो सबसे पहले तो Climate के बारे में जानेंगे, वेदर के बारे में जानेंगे, weather and climate के अंदर डिफरेंस क्या होता है उसके बारे में समझेंगे, साथ ही साथ हमारे इंडिया का Climate कैसा है इसको भी देखने की कोशिश करेंगे और कौन से ऐसे फैक्टर्स हैं जो हमारे इंडियन Climate को अफेक्ट करते हैं उनको समझेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहले शुरुआत करते हैं Climate से। अच्छा, अगर मैं Geography के पहले वाले चैप्टर जो अपन ने अभी पढ़े हैं, जिसमें आपने सबसे पहले चैप्टर पढ़ा अपना, अ, जो भी लैटिट्यूड लॉन्गिट्यूड और उसके अलावा फिजिकल फीचर्स, मतलब आपके फिजिकल फीचर्स और उसके अलावा हमारा इंडिया का लोकेशन साइज, इसके बारे में जो हम पढ़ रहे थे वो प्रीवियस दो चैप्टर थे। इसका मतलब हमारे लोकेशन और हमारा फिजिकल फीचर वो ऑलरेडी हम डिस्कस कर चुके हैं। आज जो हम पढ़ रहे हैं वो ये है कि एटमॉस्फेरिक कंडीशन कैसी है। मतलब हमने लैंड मास पढ़ा, हमने ड्रेनेज पढ़ा, ये all the things we have already discussed, but आज जो हम पढ़ेंगे वो एटमॉस्फेरिक कंडीशन है। ये क्या बता रहा है? हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट बता रहा है कि भैया आपकी ज़मीन कितनी, किस तरह का ड्रेनेज पैटर्न है और किस तरह का एटमॉस्फेरिक कंडीशन है। तो ये तीन फैक्टर्स हैं जो हमारे ने-, नेचर को कहीं ना कहीं रिलेट करते हैं। उसमें ऑलरेडी हम क्लास नाइन्थ के प्रीवियस Geography के दो लेक्चर्स के अंदर या दो चैप्टर्स के अंदर इन दोनों चीज़ों के ऊपर तो डिस्कस कर चुके हैं। ड्रेनेज आपको लगेगा कि शायद हो सकता है आपको कहीं कंफ्यूजन रहा हो, but we have already discussed और उसके लेक्चर्स भी आपको पढ़े हुए मिल जाएंगे अपने यूट्यूब चैनल पे, तो देख लीजिएगा भाई। और ये एटमॉस्फेरिक कंडीशन जो है आज हम शुरू कर रहे हैं। क्या होता है एटमॉस्फेयर, क्या होता है इनकी वेदर कंडीशंस, उन सबको वन बाय वन डिस्कस करते हैं। चलिए अब देखते हैं सबसे पहले वेदर क्या है। हम weather and climate पहले इन दो के बीच में जो डिफरेंस है उसको पता करते हैं, उसके बाद में हम समझेंगे कि किस तरीके से ये वेदर और किस तरह से Climate हमें अफेक्ट करता है, हमें मतलब हमारे नेचुरल एनवायरनमेंट को। तो जो वेदर है वो वेदर क्या है, एक एटमॉस्फेयर का स्टेट है, हमारे आसपास का जो वातावरण है उसका एक टाइप है। ठीक है, एटमॉस्फेयर का एक टाइप है, आप ऐसे कह सकते हो इसको। इस वेदर के अंदर फ्लक्चुएशंस हैं। फ्लक्चुएशंस मींस वेदर कभी भी बहुत आसानी से तुरंत बदल जाता है। जैसे इमेजिन कीजिए सुबह आप उठ रहे हैं तो सुबह के दौरान बहुत ही प्लीजेंट एक सिनेरियो होगा, बहुत ही अच्छा ठंडक देने वाला माहौल होगा, बट जैसे जैसे सूरज ऊपर की ओर बढ़ेगा temperature जो होगा आपका बढ़ता जाएगा, गर्मी भी हो सकती है दोपहर के अंदर तेज़ गर्मी, शाम को फिर वो प्लीजेंट होता होता और रात को तो ठंड हो जाएगी। हो सकता है दोपहर के अंदर बरसात हो जाए तो दोपहर वाला जो सिनेरियो है वो भी चेंज हो जाए। तो वेदर एक एटमोसफियर का स्टेट होता है, स्टेट मतलब एक कंडीशन होता है, एक टाइप होता है। वेदर के साथ में क्या है, ये हमेशा वेरिएशंस शो करता है, हमेशा वेदर में वेरिएशंस होती हैं। आप ये नहीं कह सकते हो कि आज पूरे दिन के अंदर वेदर पर्टिकुलरली एक जैसा रहने वाला है। जैसे आप देखते होंगे ना, सुबह जो temperature होगा वो कम होगा, फिर दोपहर में बढ़ता जाएगा, रात में फिर कम हो जाएगा। तो ये जो वेरिएशन है, these variations relates to the weather. मेरे हिसाब से यहाँ तक कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब इसके अंदर एक चीज सोच के देखिए, यहाँ पे थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि वेदर जो बार-बार चेंज हो रहा है, जितने टाइम में इसका फ्लक्चुएशन हो रहा है या जो वेरिएशंस आ रहे हैं, अब अगर इन सारे वेरिएशंस को, इन सारे डिफरेंसेस को, इन सारे टाइप्स को अगर हम एक जगह पर सम कर लें, कलेक्ट कर लें, इन सारी वेदर कंडीशंस को आप अगर टोटल कर लेते हैं, सम कर लेते हैं उसका, और एक एवरेज एक मौसम अगर आप पता करते हैं, तो वो जो हम सिचुएशन क्रिएट कर रहे हैं वो आपका climate है। ऐसे समझो, हमेशा सुबह भी गर्मी है या temperature लगभग आपका 30-40 के बीच में है, दोपहर में वो और बढ़ जाता है, 40 से 50 के बीच में हो जाता है, शाम को घटते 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 temperature लगभग मिनिमम जो घटता है वो ज़्यादा, मतलब मिनिमम वो, अ, लगभग 30 के आसपास आ जाता है, 25 के आसपास आ जाता है। तो ये जो कंडीशन बनी, इसका टोटल सम हमने एवरेज निकाल लिया कि भाई मौसम अभी गर्म ही है। तो ये जो गर्म आपने कहा, मतलब ये सीजन, मैं डायरेक्टली कहूं तो, तो ये जो सीजन आपने पता लगाया ये है आपकी क्लाइमेटिक कंडीशन। तो अलग-अलग वेदर सिचुएशंस को, वेरिएशंस को, देयर कंडीशंस को जब आप टोटल करते हो और उससे एक आप, अ, ओवरऑल कंडीशन निकालते हो सामने, तो वो आपका climate होता है। अब ये जो climate है, अब ऐसा नहीं है कि जयपुर एक जगह है, रायपुर एक जगह है, या फिर कोई, अ, आप कहीं और भी स्टेट में रह रहे हैं तो वहाँ का कुछ सीन अलग है, वहाँ पर कुछ और कंडीशंस आ रही हैं, कहीं दूसरे स्टेट में कुछ और है। ये जो एरिया होगा, ये जो सिचुएशन होगी, लार्ज ज्योग्राफिकल एरिया की होती है। अच्छा, मैं ऐसे एक बात बताता हूँ, आप समझिए, एक स्टेट है, उस स्टेट के अंदर बहुत सारे डिस्ट्रिक्ट्स हैं। अब एक डिस्ट्रिक्ट में कुछ और कंडीशन होगी, दूसरे में कुछ और, तीसरे में कुछ और, तो आप उसको फिर वेदर ही कहेंगे, आप उसको climate नहीं कह सकते, क्योंकि climate का जो एरिया होता है वो लार्जर होता है, ज्योग्राफिकल एरिया काफी बड़ा होता है। वेदर जरूर अलग-अलग हो सकता है। जैसे मैं कह रहा हूं कि मैं अभी एक्स पॉइंट पर हूं और एक्स पॉइंट पे बरसात हो रही है, और वाई पॉइंट पे कोई बंदा बैठा हुआ है तो वहां पे बरसात नहीं है, मौसम साफ है। तो ये वेदर कंडीशन ना कि क्लाइमेट कंडीशन। क्लाइमेट के अंदर ज्योग्राफिकल एरिया जो होगा वो बहुत ही ज्यादा वाइडर होगा और साथ में वहां पर एक कॉमन सिनेरियो होगा। वो अलग बात है कि वेदर चेंज हो सकता है, तो आप ओवरऑल उस चीज को देखेंगे। साथ ही साथ ये जो वेदर कंडीशंस हैं ये सडन अप, मतलब अपराइज नहीं होती। क्या होता है, ये एक लंबा टाइम ड्यूरेशन के बाद में वहाँ पर जो स्टेबिलिटी आ जाती है किसी एक पर्टिकुलर कंडीशंस में, जैसे हमने ये पता लगा लिया कि दिसंबर के अंदर सर्दियाँ पड़ने वाली है, हमारे इंडिया के अंदर दिसंबर में सर्दियाँ होगी, तो ये जो कंडीशंस हैं जो हमने पता लगा ली एक लंबे टाइम ड्यूरेशन, एटलीस्ट एक सिचुएशन थी या एक वेदर कंडीशन थी जो स्टेट कंटिन्यूसली रही किसमें, एक लंबे टाइम ड्यूरेशन तक, एटलीस्ट थर्टी ईयर्स तक, तो वो जो कंडीशन होगी उसको आप climate में कंसीडर करेंगे। दोबारा समझने की कोशिश करें, वेदर फ्लक्चुएट होगा, वेदर दिन में दस बार बदल सकता है, लेकिन एक लंबे एरिया में, एक बड़े एरिया में कॉन्टिन्यूसली एक लंबे ड्यूरेशन टाइम स्पैन के अंदर जो वेदर कंडीशंस बनी हुई रहती है, जिसके वेरिएशंस को आप बार-बार जो चेंजेस हो रहे हैं उसको आप कैलकुलेट कर लेते हो, ये सारा कैलकुलेशन आपका climate को रिलेट करता है। सीजन climate का ही टाइप है, ये याद रखें। वेदर से सीजन्स एंड सीजन्स का भी एक जो कंप्लीट जो आप कह सकते हो पैकेज है वो पूरा का पूरा किसका है, climate का, ठीक है। तो ये इन दोनों के बीच में बेसिक सा एक रिलेशन है। और आगे समझने की कोशिश करते हैं climate क्या। जो भी जनरली आपके अलग-अलग जो मंथ हैं उन मंथ में एटमॉस्फेरिक जो कंडीशंस होती हैं उन एटमॉस्फेरिक कंडीशंस के हिसाब से, जैसे इमेजिन कीजिए मैंने दिसंबर का नाम लिया तो दिसंबर में ठंड पड़ रही है, मैं जून का और मई का नाम ले रहा हूं तो उसमें मुझे पता है कि गर्मियां होगी, और उसके अलावा फिर अगस्त आते आते हमारे यहाँ पर जून जुलाई अगस्त आते आते बरसात मतलब मानसून आना शुरू हो जाएगा। तो ये जो कंडीशंस हैं जो मंथ वाइज डिवाइड की मैंने, ये सारे मंथ वाइज डिवीजन ही हमारे लिए क्या कहलाते हैं, सीजन्स कहलाते हैं। और ऐसे सीजन्स हमारे यहाँ पर specially winter season, summer season and monsoon season, तीन मेजर सीजन्स में हम डिवाइड करते हैं हमारे इंडियन climate को। ये भी याद रखें हमारा इंडियन climate किस तरह का, अगर आपसे क्वेश्चन आ जाता है एमसीक्यूज में तो आप ये समझ के चलना, मान के चलना कि आपको लिखना है हमारे यहाँ का जो climate है वो मानसून climate है, ठीक है। हमने क्या किया है, हमने पूरे साल को अलग-अलग सीजन्स में डिवाइड कर दिया। भाई समर भी है, ऑटम भी है, रेनी सीजन भी है और विंटर भी है। तो इस तरह के सीजन्स हैं और हमारे इंडियन climate को आप मानसून टाइप ऑफ climate कहते हो। ये एमसीक्यूज में आपसे पूछा जा सकता है, तो याद रखें। अब बात आती है कि ये जो वेदर या climate है ये किस तरीके से या किन-किन फैक्टर्स पे डिपेंडेंट होते हैं, ये मतलब कौन सी चीज़ों को कहीं ना कहीं किन से अफेक्टिव होते हैं। तो देखिए जो भी एलिमेंट हमारे वेदर या climate के अंदर हैं प्रेजेंटेड, तो कुछ एलिमेंट ऐसे हैं जो कॉमन होते हैं और जिससे ये वेदर कंडीशंस या क्लाइमेटिक सिचुएशंस बदल जाती हैं। जैसे मैं सबसे पहले बात करूं temperature, temperature के कारण climate एंड वेदर जो है दोनों ही कहीं ना कहीं अफेक्टिव होते हैं। देखिए अगर कॉन्टिन्यूसली सूरज आपके ठीक सर के ऊपर है, मतलब मैं कहूं इक्वेटर के ऊपर है, अगर आप इक्वेटर पे खड़े हैं और सूरज आपके सर के ऊपर है तो वहां पर temperature बढ़ेगा और एक जोन ऐसा क्रिएट हो जाएगा कि वहां पे हमेशा क्या रहनी है, गर्मी रहनी है। तो अगर मैं इसको ऐसे समझाऊं कि वेदर एंड climate हमेशा इनके बीच में कुछ कॉमन फैक्टर्स हैं जो अफेक्ट करते हैं इनको, जैसे temperature, precipitation, humidity, winds, atmospheric pressure, ये सारे वो कंडीशंस हैं जो कहीं ना कहीं हमारे climate और हमारे वेदर को डे बाय डे या फिर एक लंबे टाइम स्पैन के अंदर सीजन वाइज अफेक्ट करते हैं और इससे एक पर्टिकुलर ज्योग्राफिकल रीजन का climate बन के रेडी होता है और उसको हम उस स्पेसिफिक जोन का जोन का क्या कहते हैं, climate कहते हैं, ठीक है, ये मान के चले। आगे देखिए, अगर मैं इंडिया की बात करूं तो इंडिया के अंदर जिसमें तुम्हें बताया मानसून climate है, अब वो मानसून climate क्यों है, उसको हमने ऐसा क्यों माना कि हमने इसको, हमारे यहाँ तो समर भी होता है, विंटर भी होता है, लेकिन हमने मानसून ही क्यों कहा, उसको हम आने वाले लेक्चर्स में पढ़ेंगे। अभी सबसे पहले एक बार कोशिश करते हैं इन दोनों के बीच में डिफरेंस पता करने का कि weather and climate में क्या बेसिक डिफरेंस है। तो जैसे हम ऑलरेडी इसको समझ चुके हैं कि ये डे बाय डे चेंज होता है और ये एक लंबे टाइम स्पेन का एक मिला जुला आप कह सकते हो कॉम्बिनेशन है, टोटल सम है। तो ये डे बाय डे एंड ये एक लंबे टाइम ड्यूरेशन तक। एटमॉस्फेयर जो वेदर होता है may involve just one condition of atmosphere, ये एटमॉस्फेयर का एक पर्टिकुलर हो सकता है एक कंडीशन ही अपने आप में कंटेन करे, जबकि climate के अंदर बहुत सारे कंडीशंस आती हैं। जैसे इमेजिन कीजिए आज सुबह पहले बरसात हो गई और या फिर पूरे दिन बरसात रही, तो जो मौसम होगा वो पूरे दिन ठंडा रहेगा, लेकिन जरूरी नहीं है नेक्स्ट डे भी वैसा ही हो। तो यहां पर ये यही कहना चाह रहा है कि जो वेदर होता है, वेदर के अंदर एटमॉस्फेरिक जो कंडीशन होती है वो हो सकता है एक हो, दो हो, ज्यादा से ज्यादा तीन भी हो सकती है। लेकिन यहां पर तो सारी की सारी चीजें ओवरऑल, अगर ऐसे मान के चलो ये भैया वेदर जो है एक फैक्टर है किसका, climate का, ये एक टाइप है climate का, ऐसे मान लो आप, वेदर देन सीजन्स देन फिर इनका ओवरऑल climate. तो ऑब्वियसली इसके अंदर तो बहुत सारी चीजें हो सकती है, precipitation है, wind है, ह्यूमिडिटी है, क्लाउड्स है, प्रेशर्स हैं या temperature है। तो इनके कारण से ये सारी कंडीशंस आप क्या करते हो उसमें एड ऑन करते हो। वापस वेदर क्या होता है, एक छोटे से टाइम ड्यूरेशन के लिए किसी एक पर्टिकुलर प्लेस पे अलग-अलग सिचुएशन रखता है। ये मतलब ये कह सकते हो कि ये एक छोटे एरिया का, जबकि ये एक बहुत बड़े एरिया का, ये एक छोटे मतलब थोड़े से टाइम ड्यूरेशन के लिए, एक ये लंबे टाइम ड्यूरेशन के लिए। तो ऐसे भी इसका आप क्लासिफिकेशन कर सकते हो। वेदर डे बाय डे की कंडीशंस में चेंजेस होते हैं, इसके अंदर लॉन्ग टाइम के लिए होता है, अभी हम ऑलरेडी ऊपर देख चुके हैं। वेदर कई बार बदल सकता है, लेकिन climate ऐसा नहीं है कि एवरी टाइम वो चेंज होगा, ऐसा नहीं होता, ठीक है। तो ये बेसिक कुछ पांच, सिक्स वाला अगर आप पढ़ना चाहें तो देख लीजिएगा, बाकी ये पांच सफिशिएंट है। अगर आपसे एग्जाम में पूछेगा तो फाइव ही आपको लिखने हैं। क्यों लिखने हैं? क्योंकि इससे बड़ा क्वेश्चन नहीं आ सकता इससे रिलेटेड, ठीक है। तो इस पर टाइम ज़्यादा और ख़राब नहीं करते हैं। देखिए भाई, इंडिया का जो climate है वो मानसून टाइप ऑफ climate है। अब कैसे है मानसून और इसका क्या इंपैक्ट है तो देखते हैं। देखिए, अगर आप इंडिया का जो ये मानसून टाइप ऑफ climate है, ये पूरे के पूरे इंडिया ओवरऑल हमारे एक जनरल पैटर्न का एक यूनिफाइड फॉर्म है। मतलब ऐसे मान के चलें आप कि हमारे इंडिया की जो क्लाइमेटिक कंडीशन है वो एक ओवरऑल उसका हमने एक सेगमेंट बता दिया, ओवरऑल उसकी कंडीशन बता दी कि भैया पूरे इंडिया के अंदर जो क्लाइमेटिक कंडीशन है या जो हमारे यहाँ टाइप है climate का वो मानसून टाइप है। लेकिन ये जो कंडीशंस हैं, ऐसा नहीं है कि हर जगह पर उतनी ही मानसून या उतनी ही बरसात होगी जितनी एक पर्टिकुलर, जैसे मेघालय में जितनी बरसात हो रही है राजस्थान में भी उतनी हो, ऐसा नहीं है। तो ओवरऑल जो climate है वो तो हमने कह दिया कि मानसून टाइप है, लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि हर जगह पर उसी टाइप का climate आपको देखने को मिलेगा, नहीं। ये रीजन टू रीजन अलग अलग वेराई कर सकते हैं, कहीं ना कहीं ये जो पैटर्न है ये चेंज करेगा। किस तरह की कंडीशंस पे, रीजनल कंडीशंस पे डिपेंड करता है आपका वहाँ पे ज्योग्राफिकल फैक्टर्स क्या हैं, कितने टाइप ऑफ डिफरेंट सिचुएशंस या कौन-कौन से फैक्टर हैं जो अफेक्ट कर रहे हैं वहाँ के वेदर को या climate को, तो उसके हिसाब से अलग हो सकता है। लेकिन इसको यूनिटी में अगर हम कहें, यूटिलिटी की बात करें या फिर इसका ओवरऑल हम एक फैक्टर देखें तो हमारा मानसून climate है, लेकिन हर एक रीजन के अंदर ये क्या होता है, अलग-अलग भी हो सकता है बिकॉज ऑफ देयर फैक्टर्स. अब ये फैक्टर्स कौन-कौन से होते हैं उनको हम पढ़ते हैं। मेनली ये जो भी एलिमेंट होते हैं जो कहीं ना कहीं वेरिएशंस लेकर आते हैं हमारे सिनेरियो में, वो एक तो होता है आपका temperature और दूसरा होता है precipitation. अब temperature क्या होता है, precipitation क्या होता है, इसको हम पढ़ेंगे नेक्स्ट। देखो पहले तो temperature कैसे अफेक्ट करेगा वो बता देता हूं, फिर उसके बाद में और दूसरी चीजें। चलो इसको पहले एग्जांपल से समझो आप। मैंने कहा रीजनल डाइवर्सिटीज के कारण भी या ज्योग्राफिकल फैक्टर्स के कारण भी कहीं ना कहीं हमें अलग-अलग वेरिएशन देखने को मिल सकता है। जैसे अगर गर्मियों की बात हम करें तो राजस्थान के अंदर temperature आपको 50 डिग्री सेल्सियस, जैसलमेर के अंदर जाएं तो 50 डिग्री सेल्सियस तक देखने को मिलेगा, जबकि सेम डेट समर का ही टाइम है और आप जम्मू एंड कश्मीर के अंदर पहलगाम एक रीजन है, वहां जाएं तो आपको वहां पर जो climate है या फिर जो वेदर कंडीशंस हैं लगभग 20 डिग्री के आसपास मिलेगी। बहुत ही प्लीजेंट सा माहौल होगा वहां पे, गर्मियां बिल्कुल महसूस नहीं होगी। ऐसा क्यों? डिपेंड करता है कि वहां पर किस तरह की फैक्टर्स अवेलेबल है नेचर के, ठीक है। ऐसे एग्जांपल लेते हैं हम विंटर का कि भाई लेह लद्दाख में आप चले जाएंगे तो कुछ ऐसे रीजंस हैं जहां पे temperature लगभग माइनस में रहता है, माइनस फोर्टी फाइव डिग्री तक, जबकि अगर आप चेन्नई में जाएंगे विंटर के टाइम में तो आपको वहां पर climate कैसा, मतलब कैसा temperature मिलेगा, 20-22 डिग्री के आसपास। ऐसा क्यों हुआ, उसके पीछे के क्या कारण है, तो उसके पीछे के कारण जानने की कोशिश करते हैं। precipitation के अंदर अगर हम देखें तो कौन सा, हालांकि ये रिलेट करता है आपके रेन से, अमूमन हम इसको रेन से ही डिनोट करते हैं, लेकिन इसके अंदर और भी बहुत सारी चीजें आती हैं। रेन तो आता ही है, कहीं पर स्नोफॉल भी होता है, कहीं पर हिल स्टोन्स भी आते हैं, मतलब ओले भी गिरते हैं, और कहीं पर और स्लीट्स, मतलब आपके बरसात भी हो रही है, बर्फबारी भी हो रही है। तो इस तरह की सारी कंडीशंस को आप क्या कहते हैं, precipitation के अंदर काउंट करते हैं, ठीक है। अब समझने की कोशिश करें। हिमालयन रीजन में जब बरसात होती है तो वहाँ पे बरसात ऐसी नहीं होती कि छोटी छोटी बूंदें गिर रही है, वहाँ पे स्नोफॉल होता है। इसके अलावा अगर आप दूसरी जगह पर देखेंगे तो वहाँ पर स्नोफॉल हो रहा है, लेकिन दूसरे रीजन्स के अंदर रेनफॉल हो रहा है, मतलब बरसात पानी की फॉर्म में नीचे आ रही है। ऐसे में यहाँ पर precipitation हो चाहे temperature हो, उसका बहुत बड़ा इंपैक्ट है हमारे सिनेरियो के अंदर। अब सोचो वहाँ पर तो स्नोफॉल हो रहा है, कहीं पर बरसात हो रही है, तो दोनों जगह, दोनों में से कहाँ पे ज़्यादा ठंड पड़ेगी? आप कहेंगे ऑफकोर्स सर हिमालयन रीजन में पड़ेगा। तो ये जो दो फैक्टर हैं जिसके बारे में हमने अभी डिस्कस किया, इन दोनों फैक्टर्स के चलते ही हमारे यहाँ पे अलग-अलग वेरिएशंस देखने को मिलते हैं हमारे क्लाइमेटिक कंडीशंस में एंड वेदर कंडीशंस में। हम जा, आपको कभी भी बोले कि राजस्थान के जैसलमेर में जाना चाहेंगे क्या, तो आप कहेंगे नहीं यार बहुत गर्मी होती है। तो आपको कैसे पता है वहाँ पे गर्मी ज़्यादा है? आपको पता है वहाँ पे temperature ज़्यादा है तो ऑफकोर्स गर्मी ज़्यादा होगी। फिर आप कहेंगे यार चलो घूमने चलते हैं, हिमालयन रीजन में चलते हैं अपन, जम्मू एंड कश्मीर में चलते हैं चलो, तो आप कहेंगे हाँ यार गर्म कपड़े रख लो साथ में, तुम्हें क्योंकि पता है कि वहाँ पर क्या है, वहाँ पर गर्मियाँ ज़्यादा नहीं पड़ती। अब कैसे आपने पता किया और कैसे उस चीज़ के लिए आप प्रिपेयर हुए? बिकॉज ऑफ temperature के बारे में आपको पता है वहाँ के, और साथ ही साथ precipitation के बारे में पता है कि वहाँ पर क्या-क्या कंडीशंस हो सकती है। इस कारण से इन दोनों फैक्टर्स को दिमाग में रखते हुए ही हम नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक है उसको डिस्कस करने की कोशिश करते हैं। हालांकि सिंपल फॉर्म था और मेरे हिसाब से तुम्हें कोई इसमें इशू नहीं होगा। देखो भैया आगे अगर हम बात करें रेनफॉल की, तो हमारे इंडिया के अंदर इसके अंदर भी बहुत सारे वेरिएशंस हैं। कई जगह पर तो रेनफॉल काफ़ी ज़्यादा होता है और कई जगह पर रेनफॉल काफ़ी कम होता है। अगर यहाँ पर जैसे आप मेघालय की बात करें तो मेघालय में अगर एक पूरे साल की बात करते हैं आप तो लगभग उसमें 400 सेंटीमीटर तक रेनफॉल हो जाता है, जबकि राजस्थान की अगर आप बात करें, जैसलमेर रीजन की बात करें, तो वहां पर पूरे साल में केवल 10 सेंटीमीटर तक का ही रेनफॉल आपको देखने को मिलता है। मतलब बहुत ज़्यादा अंतर है, एक जगह तो 400 और एक जगह पर 10 सेंटीमीटर। इसका मतलब ये है कि वहाँ पर जो वेदर कंडीशंस होंगी वो प्लीजेंट तो बिल्कुल नहीं होने वाली है। पानी की कमी है, एटमॉस्फेयर के अंदर वाटर ड्रॉपलेट्स नहीं होगी, इसका मतलब वहाँ पे ह्यूमिडिटी नहीं होगी, इसका मतलब वहाँ पे हर चीज़ के अंदर मतलब आप जो भी एनवायरनमेंट आप देखेंगे वो बहुत ही हार्श होगा। कहाँ पे? जहाँ पे वाटर अवेलेबल नहीं है। और अगर जहाँ पे 400 सेंटीमीटर तक रेनफॉल हो रहा है पूरे ईयर के अंदर, तो वहाँ का जो माहौल होगा वो ग्रीनरी होगी चारों तरफ, प्लीजेंट माहौल होगा, हालांकि अवेलेबल वाटर भी बहुत ज़्यादा होगा, तो इसके कारण वहाँ का सिनेरियो कुछ अलग होगा। अब आप इसके हिसाब से ऐसे समझ सकते हो कि कहीं ना कहीं जो वेदर कंडीशन है वो जो ज्योग्राफिकल रीजन होगा वो ऑटोमेटिकली उस चीज़ को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेगा। अब उससे फ़ायदा और नुकसान क्या होगा और कैसे कैसे फैक्टर काम में आते हैं उसको भी देखते हैं आगे। देखो अमूमन एक और फैक्टर की बात करते हैं यहाँ पे। ओवरऑल जब हमारे यहाँ मानसून आता है और मानसून रिट्रीट होता है तो ऐसी कंडीशन के अंदर पहले तो ये समझो, मानसून जब हमारे यहाँ आता है तो मानसून के टाइम ड्यूरेशन जो है वो लगभग लगभग हमारे यहाँ पर जो रेनफॉल होती है वो जून से सितंबर के बीच में होती है पूरे इंडिया के अंदर। अगर मैं इंडियन क्लाइमेट की बात करूं तो देखो ये वाला जो रीजन है, यहाँ से मानसून के बादल आए और यहाँ से बरसात करते हुए आगे बढ़े वो, और ऐसे ही वेदर चेंज हुआ, ये रिवर्ट होंगे, वापस लौट जाएंगे। तो ऐसे में ये जो कंडीशन है, ये जब लौट के वापस अपने, अ, जहां से वो ओरिजिनेट हुए हैं वहां से वो जा रहे होते हैं, तो वहां पर रेनफॉल का टाइम ड्यूरेशन कुछ अलग होता है। जैसे जब ये बादल आ रहे हैं, मॉनसून मतलब हमारे यहां आ रहा है, तो पूरे इंडिया के अंदर जून से सितंबर के बीच में बरसात होती है काफी अच्छी। लेकिन अगर मैं जस्ट अपोजिट की बात करूं, इस टाइम तक तो बादल यहां से जा रहे होते हैं, तो ऐसे में लेकिन तमिलनाडु एक ऐसा प्लेस है, वहां का कोस्टल एरिया ऐसा है जहां पे हैवी रेनफॉल अगर आपको देखना है तो you will find between the months October and November. October November के बीच में वहां पे बहुत ज्यादा हैवी रेनफॉल होता है। क्यों होता है वो मानसून जब हम पढ़ेंगे तब मैं आपको बताऊंगा, बट ये समझ के चलो कि कई जगह पर बरसात किसी और मंथ में तो, तो कई जगह पर बरसात किसी और मंथ में हो रही है। तो इसके पीछे के क्या लॉजिक है वो भी इस चैप्टर में हम डिस्कस करेंगे, ठीक है। ऐसा है, ये वेरिएशन है। अब आप ऐसे समझ के चलो, जब अक्टूबर नवंबर के अंदर न-, अ, तमिलनाडु के अंदर क्या हो रहा है, जब बरसात हो रही है तो वहां पर जो सिनेरियो होगा वो पीजेंट होगा, जबकि सितंबर के अंदर और सितंबर तक हमारे यहाँ पर बरसात होकर चली गई है, अब सिचुएशन थोड़ी मॉडरेट होगी, बदल रहा होगा मौसम, धीरे धीरे मौसम में बदलाव आएगा, ठीक है। तो ये जो सिचुएशंस हैं, ये मैं इसलिए इतने सारे एग्जाम्पल हमने दिए हैं कि आपको ये पता लगे कि राजस्थान के अंदर जो कंडीशन है आज की डेट में सेम वही कंडीशन जरूरी नहीं है दूसरे स्टेट में भी हो, ठीक है। ये डिपेंड करता है वहां का क्लाइमेट और कुछ फैक्टर, temperature और precipitation कैसे इनको अफेक्ट कर रहे हैं। इन दोनों फैक्टर्स के कारण ही किसी एक ज्योग्राफिकल रीजन में कुछ और कंडीशन और किसी दूसरे ज्योग्राफिकल रीजन में कुछ और कंडीशन हो सकती है, ठीक है। ये दो चीजें मैं आपको समझाना चाह रहा था। आगे कोस्टल एरियाज क्या है। अच्छा, हमारे इंडिया के अगर आप साउथ में जाते हैं, ये इंडिया के इस वाले रीजन के अंदर अगर आप जाते हैं, ये वाला रीजन, तो जहां जहां पर कोस्टल एरियाज हैं उन सारे कोस्टल एरियाज में जो, अ, क्लाइमेटिक कंडीशंस होंगी वो मॉडरेट होती है। मॉडरेट का मतलब ना तो कोई चीज़ ज़्यादा ना कोई चीज़ कम। मैं यूं कहूं कि ना तो वहां पे ठंड ज़्यादा होती है और ना ही वहां पे गर्मी ज़्यादा होती है। ये एक मतलब एक फैक्टर है, सिंपल सी बात है। जब आगे हम पढ़ेंगे तो तुम्हें समझ में आते जाएगा कि ऐसा क्यों होता है। अगर थोड़ा सा हिंट दूं तो ऐसे समझो, क्योंकि पानी यहां पर है तो अगर तेज बरसात है तो भी कोई ज़्यादा इफेक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि ऑटोमेटिकली वो हैबिचुअल होते हैं कि बरसात यहाँ होती रही होगी। अगर ठंड होती है तो क्या होता है, देखो पूरे दिन के अंदर ठंड पड़, रात में बहुत ठंड पड़ रही है, ठीक है, चलो मान लिया, और यहां पर ये देखो सूरज उगा, यहां पे सूरज उगा, पूरे दिन यहां पर इसने धरती को गर्म किया, लेकिन पानी को गर्म होने में टाइम लगेगा, ऐसे समझना प्लीज। अगर पूरे दिन यहां सूरज है, पानी भी है और लैंड, लैंड मास भी है, तो पूरे दिन सूरज की रोशनी जमीन पे गिरी और ये जमीन गर्म हो गई, लेकिन पानी को ठंडा होने में टाइम लगेगा, मतलब गर्म होने में टाइम लगेगा, सॉरी। तो ऐसे में जब रात होने लगी और temperature बढ़ने लगा तो जमीन तो धीरे मतलब बहुत तेजी से, अ, ठंडी हो जाएगी जो पूरी गर्म थी, लेकिन पानी अब पूरी दोपहर गर्म हुआ था और अब जाके वो गर्म हो चुका था, लेकिन अचानक से डे चेंज हो गया, मतलब रात आ गई। तो ऐसे में यहां से जो गर्म हवाएं हैं, जो गर्म पानी होने के कारण ऊपर हवा में उठ रही है, तो वो क्या होगी, अब जमीन की तरफ बढ़ेगी। तो ऐसे में ठंडी हवा नहीं होगी, वो गर्म हवा होगी। तो इस कारण से यहाँ पे जो रहने वाले लोग हैं उनको गर्मी महसूस होगी। फिर वापस से सुबह आने तक क्या होगा, पानी ठंडा होने लग जाएगा और ये जो जमीन है सूरज की रोशनी आने से गर्म होने लग जाएगी। तो ऐसे में यहाँ पे जो कंडीशंस होती हैं वो कभी भी एक जैसी नहीं रहती, ना तो ठंडी पड़ती है यहाँ पे और ना ही गर्मी। तो ऐसे में इसको क्या कहा गया है, मॉडरेट कहा गया है। मेरे हिसाब से आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया है तो अभी आगे फैक्टर आएगा, उसके अंदर मैं बताऊंगा आपको, ठीक है। चलिए आगे देखिए। और अगर मैं climate के फैक्टर्स की बात करूं, या जिसको मैं कह सकता हूं कि climate को कंट्रोल करने वाले फैक्टर्स कौन से हैं, तो these are the factors. दोबारा समझें, climate को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स कौन से हैं या climate को कंट्रोल करने वाले फैक्टर्स कौन से हैं, तो these are the one. पहली चीज, सबसे पहले आपका लैटिट्यूड क्या है, आपका एल्टीट्यूड क्या है, आपके यहां पर wind सिस्टम या फिर प्रेशर किस तरह का है, यहां पे सी से आपका डिस्टेंस कितना है, ओशन करंट्स किस तरह से आपको अफेक्ट कर रहे हैं और आपकी इंडिया के अंदर या फिर कहीं भी रिलीफ फीचर है कि नहीं। These are the reasons जिसको आप कहते हो कि ये हमारे climate को कंट्रोल करने वाले फैक्टर्स हैं। दोबारा सुने, अगर आपसे, अ, एमसीक्यूज के अंदर पूछ लिया जाए कि इनमें से जो भी सूटेबल मैच नहीं है उसको चूज करो, जैसे आपको बोल दें कि climatic controls या climate को कंट्रोल करने वाले फैक्टर्स जो कि सूटेबल नहीं है इनमें से चूज कर दो, तो इनमें से सारे पहली चीज तो आपको याद होनी चाहिए, फिर ऑटोमेटिकली आपको पता चल जाएगा कि ये वाला जो फैक्टर है ये इससे रिलेट नहीं करता। जैसे यहां पर आ जाए, हम्म, ऐसे कह सकते हो आप पॉलिटिकल पॉलिसीज, अब ऑब्वियसली ये पॉलिटिक्स का हो गया, geography के हो गए, तो इस तरह के कुछ सिली क्वेश्चंस भी आ सकते हैं आपके सामने। हो सकता है थोड़ा सा ट्रिकी कर दे, मैच करने को कह दे आपको, ठीक है, वो क्वेश्चंस हम देख लेंगे आगे। तो एल्टीट्यूड है, लैटिट्यूड है, या प्रेशर wind सिस्टम है, डिस्टेंस फ्रॉम द सी है, ocean currents and relief features हैं। बेटा ये सारे वो फैक्टर्स हैं जिसके बिहाफ पे climate को कंट्रोल किया जाता है, या फिर आप ये कह सकते हो कि climate को अफेक्ट करने वाले ये फैक्टर्स हैं। चलिए इनके बारे में वन बाय वन एक बार देख लेते हैं। सबसे पहली बात लैटिट्यूड्स की बात करते हैं। देखो लैटिट्यूड के बारे में एक बहुत ही सिंपल सी चीज तुम जानते हो कि जो जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, ऑलरेडी तुम उसको पढ़ चुके हो बहुत डिटेल में लैटिट्यूड्स को, कब पढ़ा था, चैप्टर नंबर वन के अंदर। तो जो जीरो डिग्री लैटिट्यूड है, क्योंकि वो सूरज के, जैसे इमेजिन करिए यहां पर ये सूरज है और सूरज से रोशनी आ रही है, इसको बना के दिखा देता हूं, थोड़ा सा ठीक रहेगा, ये लीजिए। तो ये आपका सूरज है, इससे रोशनी आ रही है, मान लिया हमने। अब क्या होता है, अब ऐसी सिचुएशन है कि ये जो रोशनी है वो जो कर्व प्लेस है, इमेजिन कीजिए बॉल है, ये बॉल आपका अर्थ है, तो यहां पे जहां मेरी फिंगर आपस में टच कर रही है ये आपका इक्वेटर है, मतलब ये सबसे उभरा हुआ हिस्सा है हमारा। तो ऐसे में सबसे उभरे हुए हिस्से पर सूरज की जो रोशनी होगी वो बिल्कुल सीधी गिरेगी। ऐसे समझ रहे हैं आप, मेरे हिसाब से जान जाएंगे। देखिए मैंने क्या किया, ये अर्थ है, इसको मैंने ये इसका नॉर्दर्न हेमिस्फीयर, ये सदर्न हेमिस्फीयर, इसको मैंने जोड़ दिया, ये इक्वेटर है मेरा। अब इस इक्वेटर पे क्योंकि ये सबसे उभरा हुआ पार्ट है, तो ऐसे में क्या होगा, डायरेक्ट सनलाइट यहां गिरेगी और सनलाइट की डायरेक्ट यहां गिरने से ये वाला जो हिस्सा होगा सबसे ज्यादा गर्म होगा। लेकिन जैसे जैसे मैं ऊपर बढ़ता जाता हूं या जैसे जैसे मैं इक्वेटर से नीचे जाता जाता हूं, ये कर्व होता जाता है। ऑब्वियसली देखो कर्व हो रहा है यहाँ पे, ये देखो कर्व हो रहा है। ऐसे में सनलाइट बिल्कुल सीधी ना आकर के तिरछी आती है और तिरछी आने के कारण यहां पे temperature कंपेरेटिवली इक्वेटर से कैसा होता है, मॉडरेट होता है, कम होता है, मतलब ये कह सकते हो लेस होता है। और बिल्कुल ही ऊपर पहुंच जाओगे तो रोशनी बिल्कुल ही तिरछी जाएगी, इसका मतलब वहां पे तो गर्मी पड़ेगी नहीं। तो डिपेंड करेगा कि अर्थ का पोजीशन क्या है, साथ ही साथ वहां पे सनलाइट किस तरह से गिर रही है। तो ऐसे में डिपेंड करेगा कि आपका नेशन, आपका नेशन कहां है और उस पे सनलाइट किस तरह से गिर रही है, ठीक है। तो पहला फैक्टर क्या हुआ किसी भी क्लाइमेट को अफेक्ट करने के लिए, किसी भी क्लाइमेट को कंट्रोल करने के लिए, कि आप लैटिट्यूडनल पोजीशन आपकी पता करो। आप मुझे बता सकते हो क्या है हमारा लैटिट्यूडनल पोजीशन? कमेंट बॉक्स में बताओ, फिर मैं बताता हूं। पांच सेकंड दे रहा हूं वैसे तो, चलिए बता दिया होगा अगर आपने, ठीक है, अगर नहीं बताया तो सुन लीजिएगा। यहां से स्टार्ट होता है eight degree and four minute north latitudinal position है, ठीक है। नॉर्थ क्यों बोला मैंने और 8 डिग्री 4 मिनट्स क्या है ये भी आपको पता होगा। और 37 डिग्री 6 मिनट्स नॉर्थ, ये हमारा लैटिट्यूडनल पोजीशन है। इसका मतलब देखो ये जो 10 दिख रहा है ना तुम्हें, ये जो 10 दिख रहा है, इस 10 से स्टार्ट होगा, मतलब इस 10 के नीचे से स्टार्ट होगा, और मैंने कहा 37 डिग्री एंड 6 मिनट, तो मतलब यहां बीच में, हालांकि इस मैप में आपको नहीं दिख रहा है बट इसके जस्ट पीछे की तरफ, तो कहां किसके बीच में होगा, यहां से यहां तक होगा ऐसे इतना, ठीक है। बात समझ में आ गई। तो इसका क्या लॉजिक निकला, क्या सेंस निकला कि भैया यहां पर गर्मी सीधी पड़ती है और ऊपर जाते जाएंगे तो गर्मी कम होती जाएगी। इसका मतलब जो स्टेट हमारे यहां पर टॉप पर है उसमें सबसे कम गर्मी होगी, और यहां पर जो साउथ में हमारा स्टेट है वहां पे गर्मी comparatively rest of the states ज्यादा होगी, क्योंकि वो इक्वेटर के पास में है, और इक्वेटर पे पास में है तो उससे क्या, क्योंकि इक्वेटर पे सीधी गर्मी पड़ती है, सीधी रोशनी गिरती है, तो temperature वहां का ज्यादा होता है, और ऐसे में वहां का क्लाइमेट जो कंडीशन है वो भी थोड़ा सा हार्श हो जाता है, गर्म हो जाता है, इसलिए जो उसके पास में है तो वो एरिया भी क्या हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। तो दिस इज द फैक्टर कि लैटिट्यूड्स पे किस तरह का लैटिट्यूड के कारण से इफेक्ट होता है। तुम जानते हो, मैंने बता, आपको बताया कि क्योंकि अर्थ हमारी कर्व है, अर्थ का जो शेप है पूरा गोल नहीं है, है ना, जियोइड शेप कहते हैं इसको। ऊपर के दोनों पोल्स जो हैं वो कहीं ना कहीं थोड़े से कंप्रेस्ड हैं, थोड़े के अंदर दबे हुए हैं वो, ठीक है, मतलब बिल्कुल आप गोल नहीं कह सकते हो इसको। तो जैसे आपको फोटोग्राफ में भी दिख रहा होगा ऐसा भी नहीं है, लेकिन इसको ऐसे समझाने की कोशिश की है। आप ऑरेंज लीजिएगा या किनू लीजिएगा, उसके अंदर टॉप अगर आप देखेंगे तो या तो वो उभरा है या फिर थोड़ा सा वो आ, अंदर दबा हुआ होता है, तो ऐसे कंडीशन वो एक्चुअल शेप होती है, जियोइड शेप कहते हैं इसको। तो हमारा अर्थ भी लगभग वैसा ही है। अब देखो नेक्स्ट फैक्टर है एल्टीट्यूड। एल्टीट्यूड का मतलब है हाइट, ठीक है। अच्छा आप एक बात बताइए मुझे, अगर आप किसी पहाड़ पर हैं और मतलब आपने पहाड़ के टॉप पर आप पहुँच गए, तो आपको ठंड ज़्यादा लगेगी, गर्मी ज़्यादा लगेगी क्या? तो अगर कुछ बच्चे ये कह रहे हैं कि सर टॉप पे पहुँच गए हैं हम, सूरज के पास में और पहुँच गए हैं, तो ऐसे में हमें गर्मी ज़्यादा लगेगी, तो आप बिल्कुल गलत हैं। कुछ बच्चों का आंसर होगा कि सर वहाँ तो बहुत ही प्लीजेंट सा माहौल होता है और इसीलिए हिल स्टेशन कहते हैं उसको, ठंड वहाँ पे होती है। तो ये जो ठंड होती है वहाँ पर ऊंचाई पर जाने पर temperature कम हो जाता है और वहाँ पे माहौल जो होता है वो बहुत ही प्लीजेंट हो जाता है। ऐसे में एल्टीट्यूड किस लेवल पे, सी लेवल से कितना ऊंचाई पर आप एग्जिस्ट करते हैं, उससे भी डिपेंड करता है आपका क्लाइमेट, उससे भी कहीं ना कहीं आपका क्लाइमेट, आपका वेदर अफेक्ट होता है। क्यों होता है वो भी देख लो एक बार। सोचिए आप पहाड़ पर हैं, आप यहां पर बैठे हुए हैं, ठीक है, आप इस कंडीशन में हैं, यहां पर आप हैं, ठीक है। अब सूरज की रोशनी गिरी, ऐसे समझें ये सूरज है और सूरज की रोशनी गिरी। अब जो भी चीज, ये रोशनी सीधी कहां आ रही है, जमीन पर आ रही है। और मैंने आपको अभी बताया था कि जमीन क्या करेगी, ये जो भी रेज आ रही हैं इन सबको एब्जॉर्ब कर लेगी। एब्जॉर्ब करने के कारण वो कैसे हो जाएगी, वो गर्म हो जाएगी। लेकिन यहाँ एब्जॉर्वेशन तो होगा ही नहीं, क्योंकि जो हील्स होंगी उस पर सनलाइट डायरेक्ट नहीं पड़ सकती। सीधी सी बात है, मोबाइल आपने जलाया, उसके फ्लैश लाइट आपने जलाई, मोबाइल नहीं चलाना, फ्लैश लाइट ही जला लेना भाई, या टॉर्च आपने जलाया, तो डायरेक्ट दो चीज़ें हैं, या तो किसी एक आ, कोई भी एक आ, पोल है या किसी पर भी आपने लाइट गिराई तो उस पर रोशनी सीधी नहीं गिरेगी, ठीक है, वो तिरछी गिरेगी, तो वो चीज़ गर्म बहुत देरी से होगी। इंस्टेड के आप उसको एक फ्लैट सरफेस पे लाइट को क्या करें, एक तरीके से डायरेक्टली उसको गिराएं उस लाइट को वहां पे। ऐसे भी करते हैं ना अपन, आपने देखा होगा लेंस लेकर के, आपने फिजिक्स में पढ़ा होगा, सर ने भी आपको पढ़ाया होगा, या एक्सपेरिमेंट आपने खुद ने भी किया होगा, कहीं पर फोकस किया आपने, कोई भी फ्लैट सरफेस है उस पर फोकस आसानी से हो जाएगा, जबकि अगर कोई उबड़ खाबड़ सा है वहां पे फोकस नहीं होता। तो यही कंसेप्ट यहां पर भी है, सनलाइट यहां गिरी, डायरेक्टली इस पे गिरेगी तो एब्जॉर्वेशन होगा इस सनलाइट का और ये प्लेस जो होगा गर्म हो जाएगा, जबकि यहां पर सनलाइट सीधी गिर नहीं सकती, तो ये वाला जो प्लेस होगा वो कैसा होगा, वो ठंडा रहेगा कंपेरेटिवली लैंड मास के। तो ऐसे में जितना और ऊपर जाएंगे आप, सेम वही होगा, वहां पर सीधी रोशनी नहीं आएगी, तो ऑटोमेटिकली ऊपर का जो एरिया होगा वो गर्म हो जाएगा। इस कारण से भी जितनी ऊंचाई पर आप हैं उतना प्लीजेंट आपका सिनेरियो रहेगा। तो ऐसे में एल्टीट्यूड के किस लेवल पे, किस हाइट पे आप एग्जिस्ट करते हैं, तो this also affects the climate. मेरे हिसाब से ये भी क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट, आपके pressure and wind system. Pressure and wind system क्या है? देखो आपको पता है जो प्रेशर्स होते हैं, एक एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, ठीक है, तो जो एटमॉस्फेरिक प्रेशर है उससे भी कहीं ना कहीं हमारे यहाँ का जो temperature है, वेदर है, क्लाइमेट है, कहीं ना कहीं इफेक्ट करता है। देखो यहाँ पर मैंने आपको बताया है कि ये जो हाई प्रेशर है, इस हाई प्रेशर से विंड्स जो हैं वो फ्लो कर रही हैं लो प्रेशर की तरफ। एच रिप्रेजेंट कर रहा है हाई प्रेशर को, एल रिप्रेजेंट कर रहा है लो प्रेशर को। तो जो wind सिस्टम है वो wind सिस्टम लैटिट्यूड और एल्टीट्यूड के कारण से इस तरह का सिनेरियो क्रिएट करता है कि जहां पर भी प्रेशर हाई होता है वहां से हवा निकल करके जहां पर भी प्रेशर लो होगा उसके ओर मूव करने लग जाएगी। तो सोचो यहां पर जैसे मैंने आपको बताया था, ये देखो ये था आपका सी और ये था आपका लैंड। अब क्या हुआ, पूरी सुबह से यहां पर धूप गिर रही थी, तो यहां पर क्या हुआ, यहां पर temperature बढ़ गया, temperature बढ़ गया तो प्रेशर क्या हो गया बेटा, कम हो गया। ठीक है, ये कंसेप्ट समझना जस्ट अपोजिट होता है। temperature जब घट जाएगा तो प्रेशर यहां पर बढ़ जाएगा, बात समझ में आई? ठीक है, अब क्या हुआ, ऐसे समझें, बहुत देर तक जमीन के ऊपर सनलाइट गिरने से यहां का temperature बढ़ गया और यहां पर हवा का जो प्रेशर था वो कम हो गया। अब यहां पर क्योंकि temperature कैसा था, कम था और प्रेशर हाई था, तो समुद्र से हवा किसकी ओर बहने लग जाएगी, जमीन की तरफ। इसीलिए समुद्र के जितना आप पास हैं उतना आपका कहीं ना कहीं, अ, जो temperature है आपके आसपास के रीजन का वो मॉडरेट होगा, मतलब एक इक्वल सा होगा, ज्यादा इंपैक्ट पड़ेगा ही नहीं। सेम सिचुएशन उल्टी हो जाएगी जब रात होगी तो, और दिन होगा तो फिर वापस से उल्टी हो जाएगी। तो इस तरह का ये कंडीशन wind सिस्टम के कारण भी अफेक्टिव होता है। ऐसे ही एक और फैक्टर है कि समुद्र से आपका कितना डिस्टेंस है। यही वो चीज मैं आपको यहां समझाना चाह रहा हूं कि जितना डिस्टेंस आपका समुद्र से है, जितना डिस्टेंस आप समुद्र से रखेंगे उतना temperature कैसा हो जाएगा, डिफरेंट होता जाएगा। क्यों? सोचिए, कोई अगर कंट्री स्टेट, सॉरी कोई स्टेट अगर यहां है या आप कहीं पर स्टैब्लिश हैं तो यहां पर तो मॉडरेट होगा कंडीशन, लेकिन जैसे जैसे इससे दूर होते जाएंगे फिर तो दूसरे फैक्टर काम में आने लग जाएंगे ना। यहां तो एक फैक्टर काम कर रहा होगा कि भैया ना तो ठंड ना गर्मी, है ना, ये फैक्टर तो यहां काम कर रहा होगा। लेकिन जैसे जैसे आप समुद्र से दूर चले जाएंगे, सोचिए आप यहां पहुंच गए तो यहां तो अब ये फैक्टर काम ही नहीं करेगा क्योंकि ये wind सिस्टम यहां तक तो आ ही नहीं सकता। तो यहां पर फिर दूसरे जो फैक्टर्स हैं, already we have earlier studied, तो ऐसे में वो फैक्टर यहां पे काम कर रहे होंगे। मेरे हिसाब से इसमें प्रॉब्लम नहीं आ रही होगी। अगर कितना डिस्टेंस है आपका समुद्र से, ये भी कहीं ना कहीं इंपैक्ट डालता है, इफेक्ट डालता है। आगे देखिए भाई, ये डिस्टेंस फ्रॉम द सी मैंने आपको बता दिया। हाँ, एक और चीज, ये जो कंडीशंस हैं, कौन सी कंडीशन, कि आपका जो ये जो मॉडरेशन है या ये जो temperature के अंदर फ्लक्चुएशन है, आप समुद्र से जितना दूर जाएंगे, the distance from the sea increases. जैसे जैसे डिस्टेंस समुद्र से दूर होता जाएगा, आपका जो temperature है या आपके जो, अ, अफेक्ट है क्लाइमेटिक कंडीशंस में जो बदलाव है वो भी क्या होगा, चेंज होता जाएगा। और ये जो चेंजेस हैं, ये जो कंडीशंस हैं कि समुद्र से आपके डिस्टेंस के कारण ऐसा कुछ temperature में या फिर precipitation में या फिर wind सिस्टम में जो भी बदलाव आ रहे हैं, इन सबको हम क्या कहेंगे, कॉन्टिनेंटलिटी। क्या कहेंगे बेटा, कॉन्टिनेंटलिटी। ठीक है, ये एक नंबर के क्वेश्चन में आ सकता है, तो बताएंगे आप क्या बताएंगे, दोबारा सुने एक बार।
Distance from the sea increases, समुद्र से दूरी आपकी बढ़ी तो मॉडरेटिंग इफेक्ट्स डिक्रीजेस। तो ये जो मॉडरेटिव, मॉडरेटिव, अ, कंडीशंस हैं, लाइक गर्मी भी उतनी ही सर्दी भी उतनी, तो वो भी क्या होती जाएगी, बदलती जाएगी, चेंज होती जाएगी। तो ऐसे में इस पूरे सेगमेंट को क्या कहेंगे, कॉन्टिनेंटलिटी, कॉन्टिनेंटलिटी, ठीक है। तो ये याद रखें आप। Next, ocean currents. Ocean currents के बारे में भी आपको बताता हूं मैं। देखो ये अगर आपको एक फोटो दिख रही हो तो यहां पर ये बहुत सारे, आपने ये आपके एनसीईआरटी की टेक्स्ट बुक में भी ये देखिएगा आप, ये देखो वही सेम कंडीशंस हैं, लैंड एरिया है, समुद्र है, तो इसके बीच में बहुत सारे जोन्स बनते हैं। यहाँ पे हवा भी होती है, यहाँ पे temperature दिन में रात में घटता भी है, इसके कारण से एक wind सिस्टम बन जाता है। और ये जो wind सिस्टम है एक पर्टिकुलर जोन में एक पर्टिकुलर टाइम ड्यूरेशन तक, मतलब उसके हिसाब से चलता रहता है। आपने ये भी सुना होगा, आपने ये भी सुना होगा ग्रेविटेशनल पुल्स। ये क्या होता है, सन एंड मून की पोजीशन, जब आपकी अर्थ के आसपास सन का आ जाना या फिर मून का आ जाना, उसके कारण से समुद्र के पानी के अंदर जो टाइड्स वेव्स जो उठती हैं उनका होना, उनके कारण से ये करंट्स क्रिएट होते हैं। ये वो वाला करंट नहीं है बिजली वाला, हालांकि आपने अगर इसको पढ़ा होगा तो फिजिक्स में पढ़ा होगा, फिजिक्स में आपको बताया होगा इसके बारे में, नहीं बताया तो बता दीजिएगा या पूछ लीजिएगा नी वाले चैनल पे, तो हमारे जो टीचर्स हैं वो आपको कन्वे कर देंगे, समझा देंगे, ठीक है। तो ये जो ओशन करंट्स हैं, डिटेल में पढ़ेंगे हालांकि इसको अपन, तो ये जो ओशन करंट्स हैं इनके हवा, ऐसे समझ लो इसको। देखो ये जो रेड कलर में आपको दिख रहा है ये तो गर्म हवा है, जब ये यहां तक पहुंची तो इनका जो हवा थी जो गर्म थी वह वो ठंडी होने लगी, तो ठंडी होने के बाद में वही प्रेशर, temperature हाई से लो की तरफ, इस सिचुएशन को, इस कंडीशन को, इस रूल को फॉलो करते हुए ये दो पार्ट्स में घूम गई और ऐसे ही ये पूरे टाइम चलती रहेगी। ऐसे में कई सारे करंट्स बन जाएंगे पूरे के पूरे समुद्र में। इसको डिटेल में जब समझाऊंगा तो और अच्छे समझ में आ जाएगा। ऐसे समझ लो इतना सा इसको कि जहां पर भी समुद्र और लैंड एरिया एक साथ कनेक्ट करता है वहां पे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं हवा के फ्लो करने के लिए। तो ये जो फ्लो कर रही है हवा, उसके अंदर ये जो भी बदलाव आ रहे हैं ये भी कहीं ना कहीं उस आसपास के रीजन के अंदर जो कंडीशंस है, वेदर कंडीशंस, उसको अफेक्ट करते हैं। तो उसी के बारे में हम पढ़ रहे हैं। ओशन करंट्स भी इसी का एक, अ, इंपॉर्टेंट फैक्टर है। एक और लास्ट पॉइंट जो बच रहा है हमारे climate को कंट्रोल करने के लिए, अफेक्ट करने का जो एक सेगमेंट है, वो है हमारा रिलीफ्स। रिलीफ्स क्या होते हैं? ऐसे समझें कि आप बरसात में बाहर जा रहे हैं, अचानक से आपने जो छाता है उसको ओपन किया जो आप साथ में लेके गए थे, अब बरसात से आप बच गए। मतलब जिस कंडीशन, जो हार्श कंडीशन है, उससे बचने के लिए जो भी चीज़ें आपको सपोर्ट कर रही हैं वो क्या है, आपके लिए रिलीफ है। अब ये जो रिलीफ है, हमारे यहाँ पे जो माउंटेन्स हैं, ये माउंटेन्स हमारे लिए रिलीफ का काम करते हैं। इंडिया के अगर आप मैप को देखें तो इंडिया के मैप के अंदर देखो, मैं यहाँ पे थोड़ा सा बनाने की कोशिश करता हूँ। ये, ये आपकी हिमालयन रेंज है, ठीक है, और ये आ गया आपका सदर्न पार्ट। यहाँ पर हमारी हिमालयन, ये जो हमारी हिमालयन रेंज है, यह तिब्बत की साइड से आने वाली जो, अ, ठंडी हवा है उसको रोक लेती है, मतलब हमारे पे नेगेटिव इंपैक्ट नहीं गिरता इसका। साथ ही यहाँ पर से जो क्लाउडी आप कह सकते हो मानसून जो, अ, क्लाउड्स होते हैं वो जो इसके ऊपर जा रहे होते हैं या ऊपर सीधे निकल जाते हैं, इन्होंने क्या किया, इसको यहाँ पर रोक दिया और कहीं ना कहीं इसने यहाँ पर हमारे बरसात कर दी ड्यू टू हिमालयन रेंज। तो ऐसे में ये जो हिमालयन रेंज है हमारे को क्या करती है, गर्म हवा या फिर ठंडी हवा से बचाती है, जिसके कारण से हो सकता है हमें नुकसान पहुंचता है या फिर हमारे हार्वेस्ट खराब होती या फिर वहां पर रहना मुश्किल हो जाता। तो एक तरीके का हमारे लिए रिलीफ का काम कर रहे हैं, तो इसीलिए इसको रिलीफ फीचर कहा। और ऐसे में इनके यहाँ होने से क्या हुआ, ना तो हमारे यहाँ ठंड ज़्यादा पड़ी और बरसात भी होने लगी, तो इसके कारण भी हमारे क्या होता है, इंपैक्ट पड़ता है क्लाइमेट पर। तो this is also the one of the factors we have studied. तो ये क्या करते हैं, हमें गर्म और ठंडी हवाओं से बचाते हैं, एक तरीके का बैरियर का काम करते हैं। और इसके कारण से इनकी जो हाइट होती है वो इतनी इनफ होती है कि यहाँ पर जब ये बरसात के बादल पानी लेकर आते हैं और मानसून का जब टाइम होता है तो फॉर श्योर इनके कारण हमारे यहाँ बरसात होती है, जिसका पॉजिटिव इंपैक्ट हमें देखने को मिलता है हमारे हार्वेस्ट के दौरान या फिर जो भी कंडीशंस, जो भी वेदर या क्लाइमेटिक कंडीशन है उसके अंदर बदलाव का कारण भी ये कुछ रेंजेस होती हैं। तो लाइक दिस ये हमने कुछ फैक्टर्स पढ़े जो हमारे क्लाइमेट को इफेक्ट कर रहे हैं डायरेक्टली इनडायरेक्टली। इसके बारे में और डिटेल में पढ़ेंगे। नेक्स्ट हमारा जो टॉपिक होने वाला है दैट इज इंडियन क्लाइमेट, ठीक है। इंडियन क्लाइमेट के बारे में पढ़ेंगे हम और उस इंडियन क्लाइमेट का उसको इफेक्ट करने वाले फैक्टर्स कौन से हैं, फिर उसके अंदर और डिटेल में बढ़ते जाएंगे। अच्छा, एक टॉपिक और रह गया है, देख लीजिए एक बार। अ, ये एक टॉपिक और रह गया है। सोचिए ये माउंटेन है, इसको थोड़ा समझाने की कोशिश करते हैं। ये माउंटेन क्या करेगा, इसको कहा जाएगा विंडवर्ड साइड्स और इसको कहा जाएगा लीवर्ड साइड। अब ये जो विंडवर्ड है या फिर लीवर्ड है, अभी क्या चीज है, जहां पर बरसात का पानी आके टकराता है, मतलब ये वाला हिस्सा जो माउंटेन हमारे फ्रंट में है बरसात के बादलों के सामने, तो इसको तो कहेंगे हम विंडवाइड, विंडवर्ड, और वो जो उसके पीछे की तरफ है मतलब तिब्बतन रीजन की तरफ है, तो उसको हम कहेंगे लीवर्ड साइड्स। ये वाला एरिया गर्म होता है, ये वाला एरिया कंपेरेटिवली ठंडा होगा। लेकिन अब कंडीशन उधर जस्ट अपोजिट है, क्योंकि वहां तो ऑलरेडी ठंड पड़ रही है, तो ये ज्यादा कंपेरेटिवली ज्यादा ठंडा होगा और ये उससे कम हो जाएगा, ठीक है। ये दो कंडीशंस और हैं। हम नेक्स्ट जो टॉपिक पढ़ेंगे वो पढ़ेंगे कि इंडिया के क्लाइमेट को अफेक्ट करने वाले फैक्टर्स कौन से हैं। वापस से इसमें लैटिट्यूड, एल्टीट्यूड्स और प्रेशर एंड विंड्स को देखेंगे, बट यहां पर अब हम स्पेसिफिकली केवल इंडिया की बात करेंगे। अब तक हमने कॉमन सा फैक्टर देखा कुछ, अ, कि कौन-कौन से फैक्टर्स थे जिसके कारण से हमारा क्लाइमेट इफेक्ट हो रहा है, लेकिन अब केवल हम इंडिया के रेस्पेक्ट में बात करेंगे कि कौन-कौन से फैक्टर हैं जो इंडिया के क्लाइमेट को इफेक्ट करते हैं इन नेक्स्ट लेक्चर। तब तक इसको प्लीज देखें, आप कोई प्रॉब्लम आए तो पूछें। Thank you so much for joining the class.